नमस्कार साथियों आपका स्वागत है हमारे चानल में तो कैसे हो आप सब आशा करता हूँ कि आप सब अच्छे होंगे तो दोस्तों आज का ये वीडियो बहुत ही महत्पून होने वाला है यदि आप सरकारी नौकरी की तयारी करते हैं तो वीडियो के अंतक बने रही है यदि आप इन प्रश्णों में से किसी का उत्तर पहले से ही जानते हो तो कमेंट में जरूर बताईए तो साथियों वीडियो को शुरू करते हैं सवाल नमबर एक महत्मा गान्दी जी का जन कहा हुआ था आपका ओप्शन है A. गुजरात राजी के पोर बंदर में B. असम राजी के पोर बंदर में C. उतर प्रदेश राजी के पोर बंदर में D. महराश्टर राजी के पोर बंदर में आपका सही ओप्षिन हो जाएगा A. गुजरात राजी के पूर बंदर में सवाल नमबर 2 महत्मा गांदी जी का जनकभ हुआ था आपका ओप्षिन है A. दो अक्टूबर 1860 इस्वी को B. दो अक्टूबर 1865 इस्वी में C. दो अक्टूबर 1879 इस्वी को D. दो अक्टूबर 1875 इस्वी को आपका सही ओप्षिन हो जाएगा C. दो अक्टूबर 1879 इस्वी को सवाल नमबर 3 महत्मा गांदी जी के पिता का क्या नाम था आपका ओप्षिन है A. देवदास गांदी B. करमचंद गांदी C. मनीलाल गांदी D. राहुल गांदी आपका सही ओप्षिन हो जाएगा B. करमचंद गांदी सवाल नमबर 4 महत्मा गांदी जी की माता का क्या नाम था आपका ओप्षिन है A. इंदिरा गांदी A. प्रियंका गांदी B. कस्तूर्बा गांदी C. सोनिया गांदी D. इंदिरा गांदी आपका सही ओप्षिन हो जाएगा B. कस्तूर्बा गांदी सवाल नमबर 6 महत्मा गांदी जी ने 1926 वी में कहा सत्याग्रे का पहला प्रयोग किया था आपका ओप्षिन है A. दक्षिन कुरिया में B. मलेशिया में C. लंदन में D. दक्षिन अफरिका में आपका सही ओप्षिन हो जाएगा D. दक्षिन अफरिका में सवाल नमबर 7 7 अप्रेल 1934 इस्वी को गांदी जी ने कौन से आंदोलन को समाप्त कर दिया था आपका ओप्षिन है A. सविनय अवग्या आंदोलन को B. नमग सत्याग्रह आंदोलन को C. असयोग आंदोलन को D. चमपारण आंदोलन को आपका सही ओप्षिन हो जाएगा A. सविनय अवग्या आंदोलन को सवाल नमबर 8 8 अगस्त 1942 इस्वी को प्रारंभ भारत छोड़ो आंदोलन के दोरान ही महात्मा गांदी जी ने कौन सा नारा दिया था आपका ओप्षिन है A. जय जवान जय किसान का नारा B. इंकलाब जिन्दाबाद का नारा C. करो या मरो का नारा D. दिली चलो का नारा तो दोस्तों अभी तक आपने हमारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्रीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए आपका सही ओप्षिन हो जाएगा C. करो या मरो का नारा Sवाल नंबर 9. महत्मा गांधी जी की हत्या कप की गई थी? आपका ओप्षिन है A. 28. जन्वरी jus 67 इसवी को B. 30. जन्वरी 1948 इसवी को C. 30. जन्वरी 1948 इसवी को D. 30. जन्वरी 1944 इसवी को आपका सही ओप्षिन हो जाएगा B. 30. जन्वरी 1948 इस्वी को सवाल नमबर 10 महत्मा गांधी जी को गोली कसमे मारा था आपका ओप्षिन है A. गोपाल कृष्न गोखले जीने B. लाल बहादुर शास्री जीने C. रविन्र नाथ टाई गोर जीने D. नाथ वराम गोर से जीने आपका सही ओप्षिन हो जाएगा D. नाथ वराम गोर से जीने